नमस्कार, मैं advocate_naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, हमारे देश में property को किराए पर लेने देने का प्रचलन काफ़ी समय से है और काफ़ी लोगों की आमदनी का स्थायी जरिया भी property का किराया होता है। कुछ समय पहले हमारे चैनल पे एक वीडियो पोस्ट किया गया था जिसमें बताया गया था कि कोई भी किराएदार property पर कभी भी मालिक नहीं बन सकता जब तक कि वो उस property को खरीद ना ले, यानी कि किराएदार का लंबा पोजीशन उसे property पर मालिक नहीं बनाता है। उस वीडियो को आप व्यूअर्स ने काफ़ी पसंद किया और साथ ही काफ़ी लोगों के इस टाइप के कमेंट भी आए कि जब कानून लैंडलॉर्ड्स को इतना प्रोटेक्ट करता ही है तो फिर किराएदारी के मामलों में कोर्ट में सालों क्यों लग जाते हैं, या फिर किराएदार से अपनी property खाली करवाने के लिए लैंडलॉर्ड को इतनी समस्या का सामना क्यों करना पड़ता है। आज के वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि हमें कोई भी property किराए पर देते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि property को खाली करवाते समय या किराएदारी के दौरान लैंडलॉर्ड को किन्हीं समस्याओं का सामना ना करना पड़े। वीडियो को शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। दोस्तों, काफ़ी बार देखा है कि लैंडलॉर्ड tenant में कोई विवाद होता है तो कोर्ट केस करना पड़ता है और कोर्ट केस काफ़ी लंबे चल जाते हैं। मैं ये तो नहीं कहता कि हमारे देश का सिस्टम लैंडलॉर्ड के फेवर में है या फिर कोर्ट केस की प्रक्रिया बहुत फास्ट है, लेकिन इतना ज़रूर है कि टीनेंसी के मामलों में देरी इसलिए ही होती है क्योंकि किराए पर property देते समय कुछ बातों का ध्यान नहीं रखा जाता है और फिर किराएदार के द्वारा उन्हीं बातों का फ़ायदा उठाकर केस में देरी की जाती है। कोई भी property किराए पर देते समय सबसे ज़्यादा ध्यान में रखने वाली और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है rent agreement. Property को किराए पर देते टाइम काफ़ी लोग तो rent agreement बनवाते ही नहीं हैं और काफ़ी लोग जो शुरू से ही ये तय है कि property को पाँच साल के लिए किराए पर दिया जा रहा है, लेकिन rent agreement केवल ग्यारह महीने का लिखते हैं। ग्यारह महीने का इसलिए लिखते हैं ताकि उसको रजिस्टर्ड ना करवाना पड़े और यही बात आगे जाकर लैंडलॉर्ड के लिए अभिशाप बन जाती है। इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी कोई property किराए पर दी जाए एक rent agreement ज़रूर तैयार करवाना चाहिए और जहां तक हो सके उसे रजिस्टर्ड करवाना चाहिए, क्योंकि जब rent agreement को रजिस्टर्ड करवा लिया जाता है तो rent agreement के एग्जीक्यूशन से इनकारी की संभावनाएं बहुत कम हो जाती है। यानी कि रजिस्टर्ड एग्रीमेंट होने की स्थिति में किराएदार मना नहीं कर सकता कि मैंने ये किरायानामा निष्पादित किया है या नहीं किया है, क्योंकि काफ़ी मामलों में ऐसा देखा गया है कि जहां पर किरायानामा रजिस्टर्ड नहीं है और किराएदारी काफ़ी पुरानी हो गई है, तो ऐसी स्थिति में किराएदार इनकार भी कर देते हैं कि हमारे द्वारा कोई ऐसा किरायानामा एग्जीक्यूट ही नहीं किया गया था। दोस्तों, rent deed किराएदार और मकान मालिक दोनों के राइट्स को प्रोटेक्ट करने वाली होती है, इसलिए हर किराएदारी की rent deed ज़रूर तैयार करवानी चाहिए। दोस्तों, काफ़ी बार लोग कहते हैं कि जिनको Property किराए पर दे रहे हैं वो हमारे पुराने जानकार हैं या मित्र हैं, इसलिए rent agreement की कोई आवश्यकता नहीं है, जब भी हम बोलेंगे वो खाली कर देंगे। लेकिन ऐसे मामलों में मैं तो यही सलाह देता हूं कि भले ही किराएदार आपका रिश्तेदार ही क्यों ना हो, rent agreement ज़रूर तैयार करवाना चाहिए, क्योंकि किसी व्यक्ति के साथ आपके आज कैसे संबंध है ये इस बात की गारंटी नहीं है कि भविष्य में भी संबंध वैसे ही रहेंगे। और साथ ही rent deed में हर बात को बहुत स्पष्ट कर दिया जाना चाहिए ताकि आगे आने वाली समस्याओं का कम से कम सामना करना पड़े। एक rent deed तैयार करवाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, इसके लिए हमने एक अलग से वीडियो पोस्ट हमारे चैनल पर किया हुआ है, जिसका लिंक ऊपर नज़र आ रहा है और साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया जा रहा है। वो वीडियो भी ज़रूर देखें ताकि आप rent agreement के बारे में सारी बातें समझ पाएँ। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जिस भी किराएदार को हम अपनी Property पर रखें उसका वेरिफिकेशन ज़रूर करें और ये पता करें कि वो जिन प्रॉपर्टीज़ में पहले किराए पर रहा है उनके साथ उनका क्या व्यवहार रहा है और उसके द्वारा किराया नियमित तौर पर दिया गया है या नहीं। उस आदमी के बैकग्राउंड का भी हमें पता करने की कोशिश करनी चाहिए। आजकल काफ़ी जगहों पर तो ये कंपलसरी भी कर दिया गया है कि जब भी कोई किराएदार रखा जाता है तो उसका पुलिस वेरिफिकेशन करवाया जाता है और पुलिस वेरिफिकेशन करवा के किराएदारी पर दिए जाने की सूचना भी एसडीएम ऑफिस में दी जानी होती है। तीसरी बात ये कि काफ़ी लैंडलॉर्ड किराया वसूल करने के मामले में शॉर्टकट अपनाते हैं। वो किराया ज़्यादातर कैश ही वसूल करते हैं और उसकी कोई रसीद नहीं बनाई जाती, और कई बार खानापूर्ति के लिए रसीद तो जारी कर देते हैं लेकिन उसका कोई रिकॉर्ड नहीं रखा जाता। ऐसी दोनों ही स्थिति में आगे जाके विवादों की संभावनाएं काफ़ी बढ़ जाती हैं। किराया वसूली के मामले में दो नियम ज़रूर अपनाने चाहिए। पहला ये कि किराया टाइम टू टाइम वसूल करना चाहिए और अगर किराएदार तीन चार महीनों तक लगातार किराएदार किराया नहीं देता है तो उसे तुरंत नोटिस जारी कर देना चाहिए। दूसरी बात ये कि rent agreement में ही मकान मालिक को अपने बैंक अकाउंट की डिटेल मेंशन कर देनी चाहिए और ये कंडीशन भी रख देनी चाहिए कि किराए का भुगतान बैंक अकाउंट के ज़रिए ही किया जाएगा। और अगर किसी कारण से ऐसा संभव नहीं होता है तो किराया लेते समय रसीद ज़रूर जारी करनी चाहिए। रसीद दो कॉपी में जारी करनी चाहिए, जिनमें से एक कॉपी tenant को दे दी जाए और दूसरी कॉपी पर tenant के सिग्नेचर करवा के लैंडलॉर्ड अपने पास रख ले। काफ़ी बार देखा गया है कि निजी आपसी संबंधों के कारण से कई सालों का किराया बकाया हो जाता है और उसकी वसूली करने में बहुत समस्या आती है।
कई बार ऐसा भी होता है कि टेनेंटेड प्रीमिसेस में किराएदार अपने नाम से बिजली और पानी के कनेक्शन लेता है। ऐसी स्थिति में अगर किराएदार अपने नाम से बिजली और पानी के कनेक्शन ले रहा है तो लैंडलॉर्ड को ये ज़रूर ध्यान रखना चाहिए कि बिजली और पानी के या अन्य कोई भी कनेक्शन लेते टाइम rent agreement की कॉपी किराएदार के द्वारा लगाई गई हो और किराएदार होने के आधार पर ही उस property में वो कनेक्शन लिया गया हो। दोस्तों, काफ़ी लोग स्टूडेंट्स को या सिंगल नौकरी करने वाले आदमी को किराए पर property देना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन मेरी राय माने तो ये बहुत ही सेफ किराएदार होते हैं। ऐसा देखा गया है कि स्टूडेंट्स और जो नौकरी करने वाले लोग होते हैं, ये लोग जब भी property किराए पर लेते हैं तो ना तो इनका किराया बकाया होता है और ना ही खाली करने के बारे में कोई विवाद इनसे होता है। इसलिए आप property किराए पर किसे दे रहे हैं ये ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आप property किराए पर उसको दीजिए जो आपको किराया ज़्यादा देता हो, लेकिन उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन ज़रूर करवा लेना चाहिए। अगर आपकी किराएदारी पुरानी है और rent agreement भी नहीं बनाया हुआ है तो आप अपने किराएदार को एक नोटिस ज़रूर दे सकते हैं कि वो आगे से किराया आपके बैंक अकाउंट में दे, और अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो आप उससे जब भी किराया लें उसकी रसीद जारी करके देने का ट्रेंड ज़रूर अपना सकते हैं। दोस्तों, ऐसी बातों का ध्यान रखे जाने पर आपकी property भी सेफ रहेगी और भविष्य में विवादों की संभावनाएं भी काफ़ी कम हो जाएगी। और फिर भी अगर किसी मामले में कोर्ट जाना भी पड़ता है तो कोर्ट में आपको अपना मामला रखने में काफ़ी सुविधा रहेगी। दोस्तों, अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हो या आप अपने किसी मामले में मुझसे परामर्श करना चाहते हो तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाए गए नंबरों पर कॉल या WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।